हमें एक साइंटिस्ट दिखाया जाता है जो कि एक अजीब से क्रिएचर को अपनी बॉडी में डाल रहा था, जिसके बाद उसकी आईज ब्लू हो जाती हैं और वो एक werewolf में कन्वर्ट हो जाता है। और इसी के साथ सीन कट होता है और हमें मूवी के मेन कैरेक्टर Lang Jun को दिखाया जाता है, जो कि अपनी कार से गुड्स को डिलीवर कर रहा था। और तभी जून न्यूज़ सुनता है कि सिटी में कुछ लोग अजीब तरह से गायब हो रहे थे। इसी दरमियान जून को उसके अंकल जोंग की कॉल आती है और वो उसको बर्थडे विश करते हैं। तभी उसको अपने रास्ते में एक
अंकल जोंग का कॉल आता है और वो उसे उसके बर्थडे पर विश करते हैं, जिसके बाद Lang Jun को रास्ते में एक वैन का एक्सीडेंट हुआ दिखाई देता है। वो उस वैन में इंजर्ड हुए आदमी को बचाने की कोशिश करता है, मगर जब वो उस आदमी के करीब जाता है तो उस आदमी के बॉडी से वो मिस्टीरियस क्रिएचर निकलकर, जिसे हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था, वो वो जॉन के शरीर में इंटर कर जाता है, जिसके बाद वो देखते ही देखते एक werewolf में कन्वर्ट होने लगता है। तभी वहां पर एक सीक्रेट कमांडोज की टीम आती है, जिसे देखकर ऐसा लग रहा था कि वो लोग पूरी तैयारी के साथ आए हो। वो लोग Lang Jun को कुछ कर पाते कि उससे पहले Lang Jun पूरी तरह से एक भयानक werewolf में बदल चुका था, जिसके बाद वो उन लोगों की बहुत कुटाई करता है। और फिर हमें यहाँ पर एक छोटा सा फाइट सीन भी देखने को मिलता है। कमांडो की टीम में से एक लेडी जोंग के ऊपर ग्रीन बुलेट से फायर करती है, जिस वजह से वो घायल हो जाता है, मगर फिर भी वो ब्रिज के नीचे समंदर में जंप मार देता है और वहां से बच निकलता है। जिसके बाद वो फीमेल कमांडो अपने बॉस मिस्टर जियो को कॉल करती है और बताती है कि वो भाग
ये सुनकर उसके बॉस जियो उसके ऊपर बहुत गुस्सा करते हैं, क्योंकि वो काफी वक्त से एक परफेक्ट पर्सन के खोज में थे जो कि उस क्रिएचर के साथ बिल्कुल ही अच्छे से अटैच हो जाए, मगर उसे अभी तक कोई भी ऐसा इंसान नहीं मिला था। नेक्स्ट डे जब Lang Jun अपने घर जाता है तो वो जानवरों की तरह बिहेव करता है और वो जानवरों की तरह खाने भी लगता है, जिसके बाद उसे वोमिटिंग होने लगती है क्योंकि उसने एक साथ इतना सारा खाना जो खा लिया था। फिर जब वो खुद को मिरर में देखता है तो उसे मिरर में अपने अंदर werewolf की परछाई दिखाई देती है, जिसे देखकर वो बहुत डर जाता है और वहीं गिरकर बेहोश हो जाता है। जब Lang Jun को होश आता है तो वो खुद में आए चेंजेस को नोटिस करता है, जैसे कि अब उसके सुनने की ताकत काफी बढ़ चुकी थी। फिर वो टीवी ऑन करता है तो उसे ये न्यूज पता चलती है कि आज से 12 साल पहले जो werewolf के स्क्रैचेस देखे गए थे, सेम वैसे ही स्क्रैचेस कल रात एक बार फिर से देखे गए हैं। ये सब सुनकर Lang Jun बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि कल रात ब्रिज पे हुए इंसिडेंट में Lang Jun भी शामिल था। फिर हम देखते हैं कि Lang Jun अपने काम के लिए वेयर हाउस जाता है, जहां उसके बॉस उसे खूब गालियां देते हैं क्योंकि पिछले रात उसने गुड्स से भरे कंटेनर को रोड पर ही छोड़ दिया था। फिर उसके बॉस उसे गुस्से में आकर एक कैन से फेंक कर मारते हैं, मगर Lang Jun कैन को वापस से हिट बैक करता है, दीवार में जाकर चिपक जाती है
और उसी वजह से दीवार में दरारें भी पड़ जाती है। ये सब देखकर उसके बॉस के तो होश उड़ गए थे।
फिर Lang Joon उसे घूरता हुआ बिना कुछ कहे वहाँ से जॉब छोड़कर चला जाता है। Lang Joon तन्हा रोड पर उदास और परेशान होकर जा ही रहा था कि तभी वो देखता है कि एक ट्रक एक बच्ची को धक्का मारने वाला है, लेकिन उससे पहले Lang Joon उस छोटी बच्ची को बचा लेता है। Lang Joon की नजर उस छोटी सी बच्ची के लॉकेट और बैच पर पड़ती है तो उसे अपनी चाइल्डहुड की याद आती है, जहां उसे दो लड़के परेशान कर रहे थे। लैंगजू बचपन में काफी भोंदू था, इसीलिए वो कुछ भी नहीं कर पाता, मगर तभी उसकी फ्रेंड चाओयू उसे आकर बचा लेती है, जिससे कि उसे याद आता है कि आज चाओयू का बॉक्सिंग मैच है, जिसके बाद वो तुरंत चाओयू के बॉक्सिंग मैच को देखने चला जाता है। चाओयू उस मैच को जीत जाती है, लेकिन तभी उसकी अपोनेंट उसे रिंग से बाहर गिरा देती है, मगर Lang Joon उसे गिरने से बचा लेता है। वहाँ मौजूद मिस्टर जियो का एक आदमी जून के ऊपर नजर रख रहा था और तभी उस जिम के ऑनर का बेटा भी वहाँ आ जाता है और वो जून को बॉक्सिंग के लिए चैलेंज करता है, लेकिन चॉयू उसे बहुत मना करती है कि वो चैलेंज एक्सेप्ट ना करे, मगर जून उसकी नहीं सुनता और वो चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। और फिर उन दोनों के बीच फाइट शुरू होते ही खत्म हो जाती है, क्योंकि जिम का ऑनर जून को एक ही किक में पछाड़ देता है और जून वहीं बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ हम मिस्टर जियो को देखते हैं, जो अपनी खास फीमेल कमांडो के साथ बैठकर जून को कैमरे में देख रहा था। और यहाँ हमें ये भी जानने को मिलता है कि मूवी के स्टार्टिंग में जिस साइंटिस्ट को दिखाया गया था वो कोई और नहीं बल्कि जून के फादर थे, जिनकी किसी रीजन से डेथ हो गई थी। और जून की मॉम की भी एक डिजीज की
वजह से डेथ हो गई थी। तभी मिस्टर जियो अपने सिस्टम पे देखता है कि जून का बॉडी उस मिस्टीरियस क्रिएचर के लिए पूरी तरह से मैच कर रहा है, इसीलिए वो फौरन अपने खास असिस्टेंट को उसे पकड़ने का ऑर्डर देता है, क्योंकि अब जून उस कंपनी का लास्ट होप था। इधर फैट के बाद जून की आंख खुलती है तो वो खुद को अपने फ्रेंड चायू के घर में पाता है। चायू उसे कहती है कि मेरे मना करने के बाद भी तुम उसे फैट करने के लिए क्यों गए थे। तभी जून की नजर चायू के फेस में लगे बैंडेज पे पड़ती है, जो कि किसी सैन्यूलन नाम के कंपनी का था। ये वही कंपनी थी जिसके लिए जून के फादर और वो लेडी यानी कि मिस्टर जियो की असिस्टेंट काम किया करती थी। जिसके बाद जून की फ्रेंड उसे अपने भाई के अचानक गायब होने के बारे में बताती है। जून उसके भाई का फोटो देखकर उसे बताता है कि ये इसे तो मैंने उस रात हुए एक्सीडेंट में वैन में देखा था। इसका मतलब ये था कि सैन जूलियन कंपनी ने अपने एक्सपेरिमेंट को चायू के भाई के बॉडी पर भी ट्राई किया था। वो लोग आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी मिस्टर जियो के कमांडो जून को पकड़ने के लिए आते हैं, जिसके बाद जून और चायू उन कमांडो के कार के नीचे छिप जाते हैं और फिर चायू जून के फोन के जीपीएस ऑन करके कमांडो के कार के नीचे लगा देती है ताकि उसे उसका लोकेशन मिल सके। फिर चायू जून से पूछती है कि वो लोग तुम्हें पकड़ने क्यों आए थे।
बताता है क्योंकि मेरे अंदर एक क्रिएचर है जिस पर वो लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। इसके बाद जून इस क्रिएचर के बारे में जानने के लिए अपने अंकल जोंग के पास जाता है और उसके अंकल भी उसके फादर की तरह एक साइंटिस्ट थे। लेकिन जब जून उनके लेबोरेटरी में पहुंचता है तो वो देखता है कि वहां आग लगी हुई है। तो जून अपने अंकल जोंग को बचाता है और सब कुछ नॉर्मल होते ही वो अपने अंकल से सैन्यूलियन कंपनी के बारे में पूछता है, मगर उसके अंकल को भी उस बारे में कोई जानकारी नहीं थी। फिर जब जून वहां से वापस अपनी दोस्त चोयू के घर जा रहा था, तब वो वुल्फ के तेज कानों से नोटिस करता है कि कोई उसको फॉलो कर रहा है और फिर वो उस लड़के को डंडे से मारकर उसे पकड़ लेता है। जब जून उस लड़के से पूछता है कि तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे थे, तो वो लड़का उसे बताता है कि वो उसको फॉलो करना नहीं चाहता था, मगर उसे भी सैन यूलियन कंपनी के बारे में जानना था, इसीलिए वो उसका पीछा कर रहा था। और फिर वो लड़का अपने बारे में ये भी बताता है कि वो एक बहुत ही अच्छा हैकर है और उसका नाम कैजो है। ये सुनकर जून और चायो शॉक्ड हो जाते हैं और कहते हैं कि क्या तुम सच में कैजो हो? तुम्हारे बारे में काफी सुना है और तुम्हें कौन नहीं जानता, तुमने तो बड़े-बड़े क्रिमिनल को पकड़वाया है। जिसके बाद जून उस हैकर यानी कि कैजो को अपनी टीम में शामिल कर लेता है। कैजो जून की टीम में आने के बाद उन दोनों को एक प्रेजेंटेशन के थ्रू उस कंपनी के बारे में सारी इंफॉर्मेशन देने लगता है। वो बताता है कि ये कंपनी ऑयल के लिए फेमस है, मगर इस कंपनी में वो लोग इलीगल केमिकल वेपन को दूसरे कंट्री में ट्रेड करते हैं और इसी कंपनी में जून के फादर और उनके अंकल भी काम किया करते थे। और अब तक जितने भी लोग गायब हुए हैं, उनके गायब होने से पहले उन्हें एक आइलैंड पर गेम खेलने का ऑफर दिया गया था, जिस पर चोयो कहती है कि हाँ, मेरे भाई को भी एक गेम खेलने का ऑफर मिला था, पता नहीं वो किस तरह का गेम था और वो कौन से आइलैंड की बात कर रहा था। नेक्स्ट सीन में जून और शोयो घर से बाहर घूमने को जाते हैं। तभी कैजो का कॉल आता है। इससे पहले कि वो जून को कुछ बता पाता, मिस्टर जियो और उसके कमांडो वहां आ जाते हैं। जून अपनी फ्रेंड के जान को खतरे में नहीं डालना चाहता था, इसीलिए वो उनके साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है और फिर जून उनकी कार में बैठकर चला जाता है। मगर उसी वक्त जून की फ्रेंड यानी कि चोयू कार का पीछा करके उसे नीचे रास्ते में रोक लेती है। अब जब चोयू एक बहुत ही अच्छी बॉक्सर थी, इसीलिए वो सबसे फाइट करके जून को उन लोगों से बचा लेती है। फिर वो लोग वहां से बच निकलने के बाद सीधे जून के अंकल जोंग के पास जाते हैं। वहां जाते ही जून अपने अंकल पे काफी गुस्सा करता है क्योंकि उन्होंने जून से झूठ बोला था। फिर जून अपने अंकल से उस कंपनी के बारे में पूछता है, तब जाकर उनके अंकल जोंग उन्हें सब कुछ बताते हैं। वो बताते हैं कि हाँ, मैं और तुम्हारे फादर उस कंपनी में साथ काम किया करते थे और उस कंपनी का ऑनर एक मेडिसिन बनाना चाहता था, जिससे कि कोई भी डिजीज को ठीक किया जा सके। लेकिन जब तुम्हारे फादर की डेथ के बारे में सबको पता चला तो सब काफी दुखी हो गए थे, जिसके बाद इस प्रोजेक्ट को भी बंद कर दिया गया। फिर जून अपने फादर का डेथ का रीजन पूछता है तो उसके अंकल जोंग बताते हैं कि तुम्हारी मॉम की डेथ किसी रेयर डिजीज की वजह से हुई थी, जिसके बाद से तुम्हारे फादर बहुत उदास रहने लगे थे, जिस वजह से वो उस कंपनी में और काम करना नहीं चाहते थे। लेकिन उस कंपनी को ये बात अच्छी नहीं लगी, इसीलिए उस कंपनी ने तुम्हारे फादर को एक रूम में लॉक करके आग लगा दिया था, जिस वजह से वो जलकर मर गए थे। ये सब सुनने के बाद जून को बहुत गुस्सा आता है, मगर उसके अंकल उससे उस कंपनी के एजेंट्स जाने से मना करते हैं, क्योंकि वो कंपनी बहुत ही पावरफुल कंपनी थी। जिस पर शोयू कहती है कि तो क्या हम उन जालिमों को यूं ही जाने दे, और मेरे भाई का क्या मैं उसे भूल जाऊं? वो लोग आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी मिस्टर जियो और उसके कमांडो वहां आ जाते हैं और जून के अंकल को शूट करके मार देते हैं। जून अपने अंकल को मरते हुए देखकर बहुत गुस्सा हो जाता है और वो देखते ही देखते एक भयानक werewolf का रूप ले लेता है। फिर जून और सारे कमांडोज में एक जोरदार एक्शन से भरी फाइट शुरू हो जाती है। जब जून उन सभी कमांडो को कुत्ते की तरह ढोने लगता है तो वो लेडी कमांडो वही ग्रीन बुलेट से जून के ऊपर शूट कर देती है, जिस वजह से चायो और उस लेडी कमांडो में भी फाइट होने लगती है। ग्रीन बुलेट लगने की वजह से जून फिर से नॉर्मल हो जाता है। वो लोग जून को पकड़ पाते कि उससे पहले शायो उसे विंडो से नीचे गिरा देती है और तभी वहाँ पर कैजो भी आ जाता है और जून को यकीन दिलाता है कि वो लोग जब तक तुम्हें नहीं पकड़ लेते वो चॉयो को कुछ भी नहीं कर सकते। जिसके बाद जून उस लड़के के साथ वहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि जून अकेले बीच पर बैठा अपने लॉकेट को देख रहा था, जो कि उसके फादर ने उसे दिया था, और वो अपने पुराने यादों को याद करता है। उस लॉकेट में एक पिक्चर भी थी जिसमें जून बॉक्सिंग ग्लव्स पहने अपने फादर के साथ था। फिर जब जून की नजर उस ग्लव्स में बने सिंबल पर पड़ती है तो वो उस फोटो को कैजो को भी दिखाता है, जिसके बाद उन्हें ये पता चल जाता है कि जिम ही वो जगह है जहां जून के फादर को जलाकर मारा गया था। वो लोग फौरन ही उसी जगह पर जाते हैं जहां उन्हें वुल्फ के स्क्रैचेस भी दिखाई देती है। वहां पर उन्हें एक बॉक्स भी दिखाई देता है जिसका पासवर्ड जून का लॉकेट ही था। जून उस बॉक्स को खोलता है तो उसमें उसे एक टेप रिकॉर्डर मिलता है जो कि जून के फादर ने जून के लिए रखा था, जिसमें जून के फादर उस एक्सपेरिमेंट के बारे में जून के लिए मैसेज छोड़ गए थे। उस रिकॉर्डिंग में वो बताते हैं कि उन्होंने अपनी वाइफ के लिए एक ड्रग बनाया था, मगर उसके बहुत से साइड इफेक्ट थे, इसीलिए उन्होंने पहले उसे खुद के ऊपर ही टेस्ट करके देखा, लेकिन तब तक जून की मॉम मर चुकी थी, इसीलिए उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को बंद कर दिया था।
लेकिन सैन्यूलियन कंपनी उसे एक वेपन की तरह यूज़ करने लगे थे, जिसके वजह से काफ़ी लोगों की डेथ भी हो गई थी। इसीलिए उन्होंने ये फैसला किया कि अब वो उस कंपनी के सारे इलीगल कामों को रोकेंगे। और वहाँ पहुँचते ही एक के बाद एक सभी कमांडोज को मारने लगता है। उधर हमें जून की फ्रेंड को दिखाया जाता है, जो कि एक रूम में बंद थी, क्योंकि मिस्टर जियो ने उसे और उसके अंकल को वहाँ लाकर कैद कर दिया था। फिर चौयो अपने बगल वाले रूम में अपने भाई को भी देखती है और उसे यकीन दिलाती है कि जून हमें यहाँ से बचा ले जाएगा। जून के लैब के अंदर जाते ही बहुत सारे गार्ड्स उसे रोकने आ जाते हैं, मगर जून अपने werewolf के पावर से वहाँ के सारे कमांडोज को खूब मारता है और ये सब देखकर कैजो को खूब मज़ा आ रहा था। आज मैंने तुम्हारे ब्लड की मदद से बना लिया और अब देखो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इससे मुझे अब कोई भी बीमारी नहीं हो सकती। वो जून से अपनी खुशी ज़ाहिर कर ही रहे थे कि तभी जून के अंकल और उसके फादर का वीडियो प्ले हो जाता है, जिसमें जोंग उस कंपनी से मिलकर इलीगल वेपन बनाना चाहते थे, लेकिन जून के फादर उन्हें ऐसा करने से रोक रहे थे, इसीलिए उसी ने उस रूम में आग लगाकर उनके फादर को मार दिया। ये सब देखकर जून को समझ आ गया था कि इस कंपनी का मास्टरमाइंड कोई और नहीं, बल्कि उसके अंकल जोंग थे। उसी वक्त मिस्टर जियो की असिस्टेंट भी वहाँ आ जाती है और वो जून को बताती है कि इस कंपनी का मास्टरमाइंड जोंग है। वो उसे ये सब इसलिए बता रही थी क्योंकि जोंग ने उसके चहेते बॉस मिस्टर जियो को शूट करके मार दिया था, जिसके बाद वो लड़की जोंग पे गोली चलाने लगती है, मगर जोंग को घंटा फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उसने भी वो मेडिसिन खा ली थी जो कि जून के ब्लड के हेल्प से बनाए गए थे, जिसके बाद वो भी एक werewolf का रूप ले लेता है और फिर जून भी एक werewolf में कन्वर्ट हो जाता है, जिसके बाद उन दोनों में काफ़ी फाइट होती है। वो दोनों फाइट करते हुए लैब से बाहर आ जाते हैं। दूसरी तरफ़ कैजो चॉयो और उसके भाई को वहाँ से बाहर निकाल लेता है, जिसके फ़ौरन बाद चॉयो जून की हेल्प करने के लिए उस कमीने जोंग के गले में एक रस्सी बाँध देती है, मगर उसे इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि वो उल्टा चॉयो को ही बुरी तरह से इंजर्ड कर देता है। इससे पहले कि जोंग चॉयो को जान से मारता, जून वो रस्सी खींचकर जोंग को ऊपर टांग देता है, जिसका फ़ायदा उठाते हुए चॉयो एक वायर से उस कमीने जोंग को करंट लगाकर मार देती है। मूवी के एंड में हम देखते हैं कि जून अपने रूम में एक बुक को पढ़ते हुए न्यूज़ देख रहा था, जिसमें ये बताया जा रहा था कि शहर के खोए हुए लोग अब मिल चुके हैं, मगर उन सब के बॉडी में एक अजीब सा निशान है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।